मुवी के स्टार्ट होते ही आमें बताया जाता है कि दुनिया में पापुलेशन रेट बढ़ता ही जा रहा है और इतनी सारी पापुलेशन की फूड सप्लाइंग के लिए साइंट्रिस ने कुछ आर्टिफिशल बीच बनाए जिस पर तरह तरह के केमेकल्स लगाए ये बीच इस परपस के लिए बनाए थे कि अगर एक बीच बोया जाएगा तो उसे बहुत सारा अनाज पैदा होगा लेकिन ये जैनिटिकली मोडिफाइड थे यानि अगर इसके बेनेफिट्स थे तो इसके साइड इफेक्ट्स बहुत ज़्यादा थे यानि एक टाइम में एक या दो से ज़्यादा बच्चों का पैदा होना अब जाहिर सी बात है कि इतने सारे बच्चे एटा टाइम होते थे तो इसे अबादी भी बढ़ती जा रही थी तब इस पापुलेशन को रोकने के लिए एक सीनियर लेडी डॉक्टर वन चाइल्ड पॉलिसी अप्लाई करवाती है यानि कोई भी फैमली हो वो सिर्फ एक ही बच्चा पाल सकता है वहीं पर एक लेडी होती है जिसका नाम केरिन होता है वो साथ लड़कियों को पैदा करती है और वो सारी बच्चियां बिल्कुल सेम थी यानि शकल सुरत में वो बिल्कुल एक जैसे ही लगती थी कि उन्हें पहचानना काफी मुश्किल था लेकिन उन बच्चियों को पैदा करने की बाद केरिन खुद मर जाती है लेकिन उन बच्चियों के ग्रेंट फादर उन सारी बच्चियों को गौर्मेंट के हवाले नहीं करना चाहते थे इसलिए उन बच्चियों के ग्रेंट फादर एक डॉक्टर की मदद से उन्हें अपने पास ही रख लेते हैं और उन्होंने अपने ग्रेंट डॉक्टर्स के नाम डेज और वीक रखे यानि किसी का नाम संडे रखा तो किसी का नाम मंडे रखा और इसी तरह बाकी डेज के नाम उन सारे लड़कियों को सिर्फ एक एक दिन ही बाहर जाने की परमेशन थी यानि जो बच्ची संडे है वो संडे की दिन ही बाहर जाएगी जो मंडे है वो सिर्फ मंडे की दिन ही बाहर जाएगी और किसी दिन नहीं वो ऐसा इसलिए करना चाहते थे ताके गौर्णमेंट उने नावा कर ले और सारी बच्चियां अपनी मदर का नेम यानि क्यारिन रखके ही बाहर जाती थी ताके वो अपनी लाइफ को अच्छे से स्पैंड कर सके और दुनिया में होने वाली नए नए अक्टिविटीज को भी सीखा जा सके उन सबी बच्चियों के हाथों में electronic device लगाई गई थी ताके एक बच्ची अपने information अपनी बाकी sisters के साथ भी share कर सके फिर एक दिन Thursday बाहर चुक के से skating करने के लिए चली जाती है जिससे उसकी एक finger थोड़ी सी कर जाती है ये देखकर उन बच्चियों के grandfather उन बाकी बच्चियों के भी थोड़ी थोड़ी fingers कार देती है ताकि उनकी हाथ में सेम चोट हो और कोई भी उन्हें पहचान ना सके वो इस बात का फाइदा उठा रही थे क्योंकि उनकी face बहुत ज़्यादा match होते थे इसके बाद हमें 30 साल बात का scene दिखाया जाता है जहाँ पर उन लड़कियों के grandfather की death हो गई थी लेकिन वो साथों sisters अपने grandfather के rules की मताबिक ही अपनी life spent कर रही थी लेकिन वो सारे लड़किया अपने daily life से काफी bore हो चुकी थी इसके बाद हम दिखती हैं कि Monday office जा रही है हम दिखती हैं कि Monday जहाँ पर काम करती थी वहाँ पर एक लड़का भी था जिसका नाम Adrian था Monday और Adrian एक दूसरे को like करते थे और वो सिर्फ Monday की दिन ही मिला करते थे क्योंकि बाखे days में तो Monday की sisters आती थी इसके बाद Monday अपने एक कुलेक से मिलती है लेकिन सब उन sisters को केरिन के नाम से ही जानते थे क्योंकि वो अपनी मदर का name यूज करके अपने अपने दिन काम पर जाया करती थी लेकिन Monday और उसके कुलेक की बिलकुल भी नहीं बनती थी क्योंकि आज Monday की परमोशन होने वाली थी जिससे Monday का कुलेक जैलस होने लगता है अब क्योंकि अगर मंडे की पर्मोशन होगी तो उसकी बाके सिस्टर्स की भी पर्मोशन हो जाएगी इसलिए मंडे की सारी सिस्टर्स काफी एक्साइटिड थी और उसके आने का बिसबरे से इंतजार भी कर रही थी क्योंकि वो सारी की सारी अपने अपने दिन अपने अपनी आइडेंटिटी लेकर काम पर जाया करती थी लिकिन काफी रात गुजर जाती है और मंडे अभी तक घर नहीं आई थी इसी वज़े से मंडे के सारे सिस्टर्स को उसकी फिकर होने लगती है अब क्योंकि उन सब में से इंटेलिजेंट फ्राइडे होती है इसी लिए वो मंडे की डिवाइस की लुकेशन को ट्रेस करती है लेकिन वहाँ पर नो सिगनल आता है पर ट्यूस्टे वाले दिन ट्यूस्टे से मंडे की तरह मेकप करके आफिस जाती है जहाँ पर उसे पता चलता है कि कैरिन यानि मंडे का परमोशन हो गया है और ट्यूस्टे को मंडे के गाईब होने का शक उसके कुलीग पर था क्यूंकि उनके बीच ज्यादा बनती नहीं थी इसके बाद ट्यूस्टे कलब जाती है और वो लोग ट्यूस्टे की वो electronic device भी ले लेते हैं और उसे destroy कर देते हैं जिससे ट्यूस्टे की sisters को उसका नौ signal मिलता है इसके बार ट्यूस्टे को कैब ले जाया जाता है वहाँ पर कैब की head lady doctor ट्यूस्टे को बताती है कि मैं तुमारी sisters वाली रास को जानती हूँ फिर वो lady doctor उन सारी बेहनों को मारने का order दे देती है फिर वो लोग ट्यूस्टे की आँख निकालेती हैं और उस आँख को वो लोग ट्यूस्टे की घर पर लेकर जाती है पिर ट्यूस्टे की आँख को यूस कर की वो डूर को ओपन कर लेती है वहाँ पर उन sisters और उन agents के बेच काफी fight होती है वो sisters उन सारे agents को मार डालती है लेकिन इस fight के बेच संडे की भी मौत हो जाती है जब उस lady doctor को ये बात पता चलती है कि उसकी सारे agents मारे गए हैं तो एक agent उस lady doctor को मश्वरा देता है कि उन सारे sisters को wanted list में डाल देना चाहिए लेकिन इस बात के लिए वो lady doctor साफ इंकार कर देती है क्योंकि वो parliament की member थी और इसका side effect उस पर भी बढ़ सकता था जब उन sisters को ये बात पता चलती है कि वो आँक उनकी sister Tuesday की है तो वो काफी डर जाती है और वो काफी दुखी भी हो जाती है अब उन सारे sisters को अपने कुलीग पर शक था इसलिए Wednesday बगार कुद को change किये अपने उस कुलीग के घर पर जाती है Wednesday जाकर उसे gun point कर देती है जिस पर वो सारी बात बता देता है वो बताता है कि Monday को परमोशन इसलिए मिली थी क्योंकि उसने बहुत सारा पैसा as a fund उस lady doctor को दिया था लिकिन तबी कोई उस male कुलीग को shoot कर देता है जिससे उसकी वहीं पर ही मोत हो जाती है और वो गोली एक agent निमारी होती है और वो agent अब घर में घुस जाता है जहाँ पर Wednesday बड़ी समझदारी का मुझाहिरा करते हुए उस agent को मार डालती है फिर वो उस agent के gun लेकर बाकि सारे agents को भी मार डालती है इसके बाद Wednesday वहाँ से भागने की कोशिश करती है लेकिन सारे agents उसके पीछे पर जाते है लेकिन तबी Monday का वो friend Adrian, Karen यानि Monday से बात करने के लिए उनके घर पर जाता है Adrian के साथ बात करने की दुरान Saturday को पता चल जाता है कि मेरी कोई भेन Adrian के साथ relationship में है इसके बाद वो लोग एक plan बनाते हैं जहाँ पर Friday अपने sister Saturday को Adrian के साथ जाने के लिए गहती है और साथ साथ वो उसकी electronic device में एक चिप भी लगा देती है ताकि cab के computers को hack किया जा सके दोसी तरह Wednesday भागते भागते एक terrace पर आजाती है और जब Wednesday एक building से दूसरी building पर jump करने की कोशिश करती है तब एक agent उसे shoot कर देता है जिससे Wednesday मरती तो नहीं है लेकिन बच जाती है और फिर वो agent Wednesday की सर पर shoot करता है और देखते ही देखते उन सारे sisters की आँखों के सामने Wednesday की मौत हो जाती है पिर Saturday Adrian के साथ उसके घर पर जाती है और वो बिल्कुल ऐसे ही react करती है कि जैसे वो Adrian की friend हो लिकिन तभी Saturday अपनी device पर लगी चिप की मदद से cab की computers को hack कर लेती है जिससे वो cab की computers का सारा data अपनी sisters को transfer कर देती है जहाँ पर data चेक करते हुए उन्हें एक cell में अपने sister नजर आती है जिसे वो लड़किया अपनी sister Monday समझ लेती है और काफे खुश हो जाती है इसकी बाद Adrian थोड़ी देर के लिए घर से बाहर जाता है अब क्योंकि पीछे से Saturday घर में अकेली होती है तो वहाँ पर बहुत सारे agents आ जाती है और वो Saturday को उसकी बेहनों के सामने बुरी तरह shoot करके मार डालती है लेकिन तब ही उन sisters के घर पर भी कोई attack कर देता है जहाँ पर Thursday और Friday घर से भागने की कोशिश करते है जहाँ पर Friday कहती है कि हमें एक साथ भागना नहीं चाहिए फिर Friday को एक idea आता है वो भागते भागते एक apartment में चली जाती है जहाँ पर वो एक microwave का use करके अपने sister को अपना आखरी goodbye कहती है वहाँ पर वो खतरनाक blast कर लेती है जिससे उसकी मौत हो जाती है उसके इलावा वहाँ पर जितने भी agents होते हैं वो भी सारे मारे जाते है यहाँ पर Friday ने खुद को sacrifice करके अपनी sister थस्टे की जान बचा ली ये news जब Adrian को पता चलती है तो वो Karen को check करने के लिए उसकी घर पर जाता है और उसकी मौत Adrian से बिलकुल भी बरदाश नहीं हो रही थी लेकिन जैसे Adrian वहाँ से जाने के लिए अपनी गाड़ी में बैठता है जहाँ पर थस्टे भी गाड़ी में आ जाती है और वो Adrian को उसकी बेहनों की मौत का responsible कहती है और यहाँ पर Adrian को सारी बात समझा जाती है कि ये सारी बेहने एक ही नाम यानि Karen यूज करके अपने जिन्दगी गुजार रही थी तबी Adrian थस्टे को पताता है कि मैं तुमारी सिस्टर मंडे से बहुत प्यार करता था और कहता है कि इसी वज़े से मैं तुमारी हेल्प भी कर दूँगा इसलिए वो लोग एक प्लान बनाते हैं Adrian थस्टे को एक डर्ट बाडी बैग में डाल कर उसे कैब की मेन ओफिस में रेकर जाता है जहाँ पर थस्टे अपने डिवाइस का यूज़ करके उनके सारे सिक्रेट मिशन को हैक कर लेती है और यहाँ पर उन लोगों को कैब की रियालिटी पता चल जाती है कि जो बच्चे भी गौर्वर्मेंट के पास होते थे वो उन बच्चों को उस हाई टकनॉलोजी मशीन में डाल कर मार देती थे फिर वो दोनों मिलकर वहाँ पर सब लोगों को मारने लगते हैं वो लोग एक सेल में जाते हैं जहाँ पर उन्हें ट्यूस्टे मिल जाती है और ट्यूस्टे की तो एक आँख पहले ही इन लोगों ने निकाली हुई थी और यहाँ पर कहाने का सारा राज रिवील हो जाता है और वो यह कि उन सिस्टर्स में मंडे थी जिसने अपनी बेहनों को दोका दिया क्योंकि वो उस लेड़ी डॉक्टर के साथ मेले हुई थी और उसने उस लेड़ी डॉक्टर को अपनी बेहनों वाला रास भी बता दिया था क्योंगे वो अकेले ही सोशल लाइफ जीना चाहती थी और बिलकुल अजादी के साथ वो अपनी लाइफ को स्पेंट करना चाहती थी फिर इसके बार टूस्टे से मंडे जैसा लुक लेकर उस लेड़ी डॉक्टर की प्रेजन्टेशन में जाती है जहांपर टूस्टे मंडे से भी मिलती है और वो मंडे पर बहुत ज़्यदा हुसा भी करती है क्योंकि मंडे बहुत ज़्यदा सेलफिश थी और उसने अपने सारे बहनों को दोका दिया था और इसी वज़े से वो एक एक करके मारी जा रही थी वही पर मंडे और टूस्टे की बीच काफी फाइट होती है और इसी दुरान एक गोली आकर मंडे को लग जाती है दूसरी दरफ थस्टे और एडरिन मिल कर कैप की रिकॉड़िट वीडियो को प्रेजेंटेशन स्क्रीन पर प्ले कर देती है जिससे सब लोगों को कैप और लेडि डॉक्टर की रियालिटी पता चल जाती है तभी गुस्से में आकर वो लेडि डॉक्टर थस्टे का गला दबाने लगती है लेकिन तभी वहाँ पर मंडे आ जाती है गोलियां चलने की वज़़ से वहाँ पर लोगों की हलचल मच जाती है यहाँ पर हमें पता चलता है कि एड्रियल और मंडे ने असल में शादी कर ली थी मरते मरते मंडे बताती है कि मैं प्रेगनेंट हूँ मैं अपने बच्चे को बचाना चाती थी और उसे दुनिया मिलाना चाती थी इसलिए तो मुझे उस लेड़ी डॉक्टर के साथ ये डील करनी पड़ी इसके बाद न्यूस पर बताया जाता है कि वन चल्ड पोलेसी हटा दी गई है और कॉर्ट ने उस लेड़ी डॉक्टर को मौत की सजा सुना दी है क्योंकि उसने इतनी सारे बच्चों को मार डाला था इसके बाद हमें एक अर्टिफिशल ट्यूब में दो ट्विन्स बच्चे दिखाए जाते हैं और ये बच्चे मंडे के थे जिने उनकी फादर एड्रियन ने और ट्यूस्टे और दस्टे ने बचा लिया था और ट्यूस्टे ने अपनी एक अर्टिफिशल आँख भी लगवा ली थी और यहीं पर ये मूवी एंड हो जाती है थेंक यू